स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Amit Aryan school में। उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी स्टडी अच्छे से कर रहे होंगे। तो दोस्तों, कल हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ लिया था, आज हम मुगल काल पढ़ने जा रहे हैं। कल हमने दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ा था, तो दिल्ली सल्तनत के पतन के बाद जो है मुगल काल का ही उदय हुआ था और उससे पिछली सारी हिस्ट्री हम वीडियो में कवर कर चुके हैं। पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं जाकर चैनल पर। और उससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जिसने भी, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि हम सारी हिस्ट्री इसी तरह से कवर कर लें। और इस बुक के इम्पोर्टेंट भाग इस से ही हम बाद में पॉलिटी पढ़ेंगे, उसके बाद में ज्योग्राफी पढ़ेंगे तथा हम पूरे जीएस इससे कवर करने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल पर बने रहना तथा वीडियो सारी देखना। चलिए, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है मुगल काल का। दोस्तों, दिल्ली सल्तनत के पतन के बाद जो है मुगल काल का स्टार्ट हुआ था। दिल्ली सल्तनत का जो लोधी वंश था उसका अंतिम शासक था इब्राहिम लोधी, उसको परा, पराजित करके बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी। पहला क्वेश्चन हमारा, दौलत खान ने बाबर को काबुल में सम्राट किसके यानी कि खालिस्तान के विरुद्ध सहायता करने प्रदान करने के लिए बदले में अपनी निष्ठा के लिए संदेशवाहक भेजा था। तो इसका राइट आंसर है इब्राहिम लोधी। दौलत खान जो था यह इसका ही परिवार का था जिसने बाबर को काबुल से बुलाया था, यानी कि उसकी मदद करने के लिए, ताकि वह इब्राहिम लोधी को मार सके और वह चला जाए तथा ये दिल्ली पर राज कर सके। ऐसा ऐसा दोस्तों नहीं हुआ, बाबर उसको मारकर यहीं पर ही बस गया। तो इसमें हम पढ़ लेते हैं, दौलत खान लोधी ने बाबर को काबुल में सम्राट इब्राहिम लोधी के विरुद्ध सहायता प्रदान करने के लिए, यानी कि उससे लड़ाई के लिए कि हमारी सहायता करो, बुलाया था। अपनी निष्ठा दर्शाने के लिए संदेशवाहक भेजा था। कौन था उसका नाम? दौलत खान लोधी। नेक्स्ट दूसरा क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य के शासनकाल के दौरान गैर मुस्लिम व्यक्तियों पर लगाए गए व्यक्ति कर यानी कि पोल टैक्स को निर्दिष्ट करने के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया जाता था? तो इसका राइट आंसर है जजिया कर। जजिया कर लगाया जाता था। जजिया कर जो है गैर मुस्लिमों से लिया जाने वाला कर था। फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था। यह क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। दिल्ली सल्तनत के शासकों में सर्वप्रथम फिरोज शाह तुगलक ने ही जजिया कर लगाया था, जिसको इसको समाप्त करने वाला प्रथम मुगल शासक अकबर यानी कि पंद्रह सौ चौंसठ में समाप्त किया। औरंगजेब ने जजिया कर को फिर से स्टार्ट कर दिया था। समाप्त किसने किया था? अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर का वास्तविक नाम क्या था? तो दोस्तों बाबर का वास्तविक नाम था जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। तो इसका जहीरुद्दीन नाम था। बाबर का पूरा नाम जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर था। बाबर मुगल वंश का संस्थापक था। बाबर ने 1526 ईस्वी में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी।
बाबर ने भारत पर पांच बार आक्रमण किया। 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को बाबर की आगरा में मृत्यु हो गई तथा बा, बाबर को आगरा के आराम बाग में दफनाया गया। कहाँ पर? आराम बाग में उसका मकबरा है। बाद में काबुल में उसके द्वारा चुने गए स्थान पर दफनाया गया, क्योंकि उसने पुस्तक में लिखा था कि अगर मैं मर जाऊं तो मेरी कब्र को काबुल में बनाया जाए, तो अकबर ने ऐसा किया था। बाद में हुमायूं का पूरा नाम नसरुद्दीन हुमायूं मोहम्मद हुमायूं तथा जहांगीर का नाम नूर नूरुद्दीन मोहम्मद सलीम जहांगीर था। यानी कि इसमें बाबर के साथ साथ किस किस का नाम पूरा रखा लिखा गया है इसमें? हुमायूं का पूरा नाम लिखा गया है और नूरुद्दीन यानी कि जो जहांगीर था, अकबर का बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर ने इब्राहिम लोदी को कब हराया था? तो ये आप सभी जानते हैं 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध जिसमें बाबर ने हराया था इब्राहिम लोदी को। 21 अप्रैल 1526 को जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर और दिल्ली के लोदी वंश के सुल्तान इब्राहिम लोदी के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध में बाबर की विजय हुई थी तथा उसने जो है मुगल वंश की स्थापना कर दी। तथा पानीपत के प्रथम युद्ध में पहली बार तुगलमा नीति, युद्ध नीति व तोप खाने का प्रयोग किया गया था। तोप जो है बाबर लाया था तथा ऐसे गड्ढे खोदकर उसमें अपने सैनिकों को तोप से छिपा देता था, ताकि दूसरी सेना के पास तो बस हथियार, बस घोड़े और तलवार बाजी थी और इस वजह से जीत, इसकी जीत हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नवंबर 1525 ईस्वी में स्थापित होने के बाद बाबर दिल्ली से 80 किलोमीटर उत्तर की ओर पानीपत में 21 अप्रैल कितने में गया था? तो इसका राइट आंसर है 1526 में। दूसरा क्वेश्चन, पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में लड़ा गया था, हमने अभी पढ़ लिया है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, पानीपत का प्रथम युद्ध कहाँ हुआ था? तो यह भी कहाँ हुआ था? हरियाणा हरियाणा जिले में पड़ता है। पानीपत पानीपत वर्तमान हरियाणा राज्य का एक जिला है। अब उसके बाद हम पढ़ लेते हैं निम्नलिखित विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करिए जो मुगल सम्राटों के काल कालक्रम को सही क्रम में दर्शाता है। तो जहांगीर का तो कोई मतलब है ही नहीं पहले। उसके बाद अकबर, अकबर तो आया था पहले, लेकिन अकबर के बाद एक बार एकदम औरंगजेब नहीं आया था, इसलिए ये भी कट गया। अकबर के बाद शाहजहाँ भी नहीं आया था, ये ठीक है चौथा वाला। अकबर के बाद जहांगीर, जहांगीर का बेटा था शाहजहाँ, शाहजहाँ के बाद था औरंगजेब। और उनके कालाक्रम भी लिखे हुए हैं सब, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं तथा इनको आराम से वीडियो रोककर पढ़ सकते हैं जिनको ये सब याद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुगलमा क्या है? तुगलमा नीति जिससे बाबर ने युद्ध जीता था, बाबर द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाली पहली सैन्य रणनीति थी। तो बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध में तुगलमा नीति युद्ध नीति का इस्तेमाल किया था, जिसमें पूरी सेना को विभिन्न इकाइयाँ इकाइयों बाएं दाएं और मध्य में विभाजित कर दिया जाता था।
जीतने के बाद बाबर को गाजी मान लिया गया। गाजी की उपाधि किसने धारण की थी? तो इसके बाद है खानवा का युद्ध। जब उसने खानवा का युद्ध जीता था तो तब उसको गाजी मान लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पढ़ लेते हैं इसके बारे में कुछ। खानवा का युद्ध कब हुआ था? अगले ही साल हुआ था। तो इसके एक ट्रिप भी बनाते हैं दोस्तों। बहुत सारे लोग पानी पिया, खाना खाया, चाय पिया और घर गया। उसके बाद हम पढ़ लेते हैं, जैसे जैसे आते रहेंगे यहाँ पर। तो दूसरे नंबर पे पहला पानी पानी फिर उसके बाद खाना खाया था। दूसरा कब हुआ था ये खानवा का युद्ध? बाबर ने पंद्रह सौ सत्ताईस में खानवा के युद्ध में बाबर ने मेवाड़ के राजा राणा सांगा को पराजित किया। इस युद्ध में राणा का साथ हसन खां मेवाती, महमूद लोदी, यानी कि इन्होंने बदला लेने के लिए दिया था, आलम खां लोदी तथा मेदिनी राय ने दिया। अपने सैनिकों को उत्साह बढ़ाने के लिए बाबर ने राणा सांगा के विरुद्ध जिहाद का नारा दिया। खानवा के युद्ध को जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खानवा का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? पंद्रह सौ सत्ताईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? बाबर था, ये सब जानते हैं आप। इसके बारे में कुछ लिखा हुआ यह है, इसका शासनकाल पंद्रह सौ छब्बीस से पंद्रह सौ तीस तक ही रहा था। यह पितृवंश की ओर से तैमूर का पंचम वंशज तथा मातृवंश की ओर से चंगेज खां का चौदहवां वंशज था, यानी कि इनके परिवार का था। इसे मुबियान नामक पद शैली का जन्मदाता कहा जाता है। कौन सी? मुबियान नामक। तो अगला क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? सब जानते हैं, बाबर ने की थी। खानवा का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया था? हमने पढ़ लिया, बाबर और राणा सांगा के बीच में। दोस्तों एक इसमें क्वेश्चन रिपीट होते हैं तो इसमें यह फ़ायदा है कि आपको वीडियो में ही याद हो जाएगा बार बार पढ़ते पढ़ते। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबर ने भारत पर पहला आक्रमण कब दिया, कब किया था? बाबर ने भारत पर पहला आक्रमण किया था, तो इसका राइट आंसर है पंद्रह सौ उन्नीस में वह कर चुका था, लेकिन पहले आया नहीं था उस तरह जिस तरह पंद्रह सौ छब्बीस में आया था। पहला आक्रमण जो है यूसुफ जई जाति के विरुद्ध किया था। इस युद्ध में बाबर ने बाजौर और भेरा को अपने अधिकार में कर लिया था। बाजौर और भेरा को, ये किले थे दोनों। जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर चौदह फरवरी चौदह सौ तिरासी से, यानी कि इतने तक इसका जन्म, ये ज, इसकी जीने की जो इसकी तारीख है ये लिखी गई है। जो बाबर के नाम से प्रसिद्ध हुआ एक मुगल शासक था जिसका मूल निवास जो है मध्य एशिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल साम्राज्य की स्थापना पंद्रह सौ छब्बीस में किसके द्वारा की गई थी? बार बार आ जा रहा है क्वेश्चन। तो बाबर ने पंद्रह सौ सात में बादशाह की उपाधि धारण की। बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी जो तुर्की भाषा में लिखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, घाघरा का युद्ध कब हुआ था? तो घाघरा का युद्ध दोस्तों पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ था। घाघरा का युद्ध छह मई पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी को मुगल बादशाह बाबर और अफगानों के मध्य लड़ा गया था। इस युद्ध के बारे में, युद्ध में बाबर ने महमूद लोदी के नेतृत्व में लड़े लड़ रहे अफगानों को पूरी तरह से पराजित कर दिया था। तो महमूद लोदी, ये सब लोदी वंश के थे, ये अपने परिवार की मृत्यु, उसका वंश का नुकसान हो गया, वो अंत हो गया था, उसका बदला लेना चाहते थे।
तो इसमें सब अफगानों को बुरी तरह से बाबर ने हरा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस वंश के शासकों को सुल्तान नहीं कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर है मुगल वंश के शासकों को सुल्तान नहीं कहा जाता। दिल्ली वंश के शासकों को सुल्तान कहा जाता था तथा इस वंश के शासकों को क्या क्या बादशाह कहा जाता था। भारत के इतिहास में सुल्तान की उपाधि तुर्की शासकों द्वारा प्रारंभ की गई थी। जो पहला शासक था बाबा सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला वो कौन था? महमूद गजनवी था, जो भारत आया था। इसके बारे में हमने कल पढ़ लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मुगल सम्राटों जिन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप पर शासन किया था का उल्टा सही क्रम क्या है? तो उल्टा पूछा है इसमें दोस्तों, तो इसके ये है, ये वाला ठीक है क्योंकि अकबर तो पहले था, औरंगजेब भी, औरंगजेब से बहादुर शाह ये ये बाद में आया था। तो सबसे बाद में बहादुर शाह द्वितीय, फिर उसके बाद उससे पहले तो औरंगजेब, फिर शाहजहाँ, फिर अकबर, क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकते। चलिए आप रोक के इसका वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद में बीच में जब हुमायूं आया था तो उसमें शाह शेर शाह सूरी की भी कुछ इतिहास पढ़ा जाता है, तो इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। इनमें से किसने अपने साम्राज्य को संगठित एवं मजबूत बनाने के लिए सिंधु घाटी से लेकर बंगाल में स्थित सोनार घाटी तक शाही सड़क का निर्माण करवाया था, जिसे ग्रांड ट्रंक रोड कहा गया था? यह किसने कराया था? शेरशाह सूरी ने कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी को सोनार घाटी से जोड़ने वाली शाही सड़क का नाम निर्माण किसने करवाया था? शेरशाह सूरी ने, यह हमने पढ़ लिया। किसने ग्रांड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण करवाया था? तो लॉर्ड डलहौजी ने जो है ग्रांड ट्रंक रोड का पुनर्निर्माण कराया था। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ पर स्थित है, इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो शेरशाह सूरी का मकबरा जो है सासाराम में स्थित है। शेरशाह ने अपने जीवन काल में अपने मकबरे का निर्माण सोन नदी के तट पर करवाया था। यह मकबरा अष्टकोणीय है तथा एक झील के बीच में निर्मित है। इसके शासनकाल में भूमि मापने के लिए गज ए सिकंदरी पद्धति का प्रयोग किया जाता था। गज ए सिकंदरी की शुरुआत सिकंदर लोधी ने की थी, ये हमने कल पढ़ लिया था। अब कुछ मकबरे हैं तथा स्थान हैं, ये हम पढ़ लेते हैं। बाबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? काबुल में स्थित है। हुमायूं का कहाँ पर है? दिल्ली में। और अकबर का कहाँ पर है? सिकंदरा, आगरा में। और जहांगीर का कहाँ पर है? शाहदरा, ये लाहौर में पड़ता है। और शाहजहाँ का कहाँ पर है? आगरा में। और औरंगजेब का औरंगाबाद में। सलीम चिश्ती के कहाँ है? फतेहपुर सीकरी में। ये सब इनके मकबरे हैं। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और फिर से दोबारा रिवीजन कर सकते हैं। रिवीजन बहुत ही ज़रूरी है किसी भी चीज़ को याद रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरी राजवंश की स्थापना शेरशाह ने की थी, जिसने कितने से कितने तक शासन किया था? इसका राइट आंसर है 1540 से 1545 के बीच में। इसने मुगल शासक हुमायूं को कन्नौज के युद्ध में 1540 में पराजित कर सूर राज सूर राजवंश की नींव डाली थी।
कन्नौज के युद्ध में इसने हुमायूं को पराजित कर दिया, जो बाबर का बेटा था। इसमें में शेर खान यानी शेरशाह ने बंगाल पर आक्रमण कर गियासुद्दीन शाह को हराया था। कितने में? पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में। पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में शेर खान ने बंगाल पर आक्रमण कर गियासुद्दीन महमूद शाह को हराया था। गियासुद्दीन बंगाल के हुसैन शाही वंश का अंतिम सुल्तान था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह सूरी का अथवा शेर खान का असली नाम क्या था? तो शेरशाह सूर वंश की स्थापना करने वाला था शेरशाह सूरी। इसके बचपन का नाम क्या था? फरीद खां था। यह क्वेश्चन पूछा जाता है क्वेश्चन में। इनके पिता हसन खान जौनपुर में एक छोटे जमींदार थे। फरीद ने अपने पिता की जहांगीर जागीर को संभालते हुए काफ़ी प्रशासनिक अनुभव किए। शेर खां की उपाधि बिहार के सूबेदार बहार खां लोहानी ने उसे एक शेर मारने के उपरांत में दी थी। किसने? बहार खां लोहानी ने। वह बहुत ही बहादुर था, उसने एक शेर को मार दिया था, तो तब से उसका नाम शेर शाह सूरी पड़ गया था, शेर खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कई विश्राम गृहों, मस्जिदों और सड़कों के निर्माण का नेटवर्क कराया, जिसमें द ग्रांड ट्रंक रोड का सबसे प्रसिद्ध माना जाता है। तो यह किसने करवाया था? सम्राट शेरशाह सूरी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्नौज की लड़ाई में शेरशाह सूरी द्वारा हुमायूं को कितने में पराजित किया गया था? तो पंद्रह सौ चालीस में। पंद्रह सौ चालीस में शेरशाह सूरी ने हुमायूं को पराजित कर दिया था। कन्नौज के युद्ध को बिलग्राम के युद्ध को भी कहा जाता है। इस युद्ध में शेरशाह ने हुमायूं को पराजित कर दिया था। इस युद्ध के पश्चात शेरशाह ने हुमायूं को भारत से पलायन करने पर विवश कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तथा हुमायूं हुमायूं जो है फिर बाद में अपने भाइयों के पास चला गया था और वहाँ से अपनी सेना को फिर से इकट्ठा करके वापस आया था युद्ध के लिए। उससे पहले उसकी शेरशाह सूरी की मृत्यु हो चुकी थी। शेरशाह द्वारा किए गए चांदी के सिक्के को किस खालिस्तान के रूप में मुगलों ने भी जारी रखा था? तो इसका राइट आंसर है रुपया। शेरशाह सूरी ने रुपया सिक्का चलाया था। आधुनिक भारतीय मुद्रा प्रणाली में चांदी का रुपया सर्वप्रथम शेरशाह सूरी ने चलाया था। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। 11.53 ग्राम यानी कि 180 ग्रेन का चांदी के सिक्के को शेरशाह ने एक रुपये की कीमत दी थी। मुगलों ने भी चांदी के सिक्के को रुपये के रूप में रखा था, लेकिन उसने 1540 से 1545 तक ही शासन किया था शेरशाह सूरी ने। अब हम अकबर के बारे में कुछ पढ़ लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये सब प्रीवियस ईयर हैं जो पूछे गए हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। समन्वयी धर्म दीन इलाही, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? ईश्वर का धर्म की स्थापना किसने की थी? तो दीन इलाही की स्थापना अकबर ने की थी। पंद्रह सौ बयासी में अकबर ने दीन इलाही की शुरुआत की थी। इसे तौहीद इलाही के नाम से भी जाना जाता है। दीन ए इलाही का प्रधान पुरोहित अबुल फजल था। हिंदू राजाओं में इसे बीरबल का बीरबल ने स्वीकार किया। यह शांति और सहिष्णुता की नीति का समर्थन करता था। तो दीन इलाही का निर्माण किसने कराया? अकबर ने।
अहमदनगर की किस रानी ने बादशाह अकबर के विरोध किया था? तो इसका राइट आंसर है चांद बीबी ने। चांद बीबी, जिन्हें चांद खातून या चांद सुल्ताना के नाम से भी जाना जाता है, एक भारतीय मुस्लिम महिला योद्धा थी। वे बीजापुर और अहमदनगर की संरक्षका संरक्षिका थी। चांद बीबी को सबसे ज़्यादा सम्राट अकबर की मुगल सेना ने अहमदनगर की रक्षा के लिए माना जाता है। तो किसने विरोध किया था? चांद बीबी ने। तथा ये जो रानी दुर्गावती है, इसने कभी भी अकबर की अधीनता स्वीकार नहीं की थी। अकबर जो है क्या कहता था कि तुम हमारे अधीन हो जाओ, हम तुम्हारे राज्य तुम्हारे तुम्हारा राज्य तुम्हारे पास ही रहेगा, लेकिन हमें जो है अपना सुल्तान मान लो। बहुत सारे राजाओं से ऐसे कहता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण विदेश यात्रियों और उस, उस शासक का राजवंश जिसके शासनकाल के दौरान वे भारत आए थे, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो राल्फ फिच जो है यह अकबर के शासनकाल में आया था, ये बिल्कुल सही बात है। अब्दुल रज्जाक जो है देवराय द्वितीय के शासनकाल में आया था, ये भी ठीक है। मार्को पोलो जो है पांड्य साम्राज्य में आया था, जबकि ये जो है ये वाला जॉर्ज यूजन ये गलत है। रोल्फ फिच इंग्लैंड का व्यापारी था जो मुगल बादशाह अकबर के शासनकाल में आया था। ये सब के बारे में हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प मुगल शासक उनके शासनकाल के दौरान भारत आए विकल्प यानी कि सही तौर पर सुमेलित है, यानी कि कुछ विदेश यात्री हैं और कुछ बादशाहों के नाम हैं, तो इनके बारे में हम पढ़ लेते हैं। औरंगजेब के समय जो मनुचिया ये गलत है, इसमें बाकी सब ठीक हैं। विलियम हॉकिंस जो है यह शाहजहाँ के टाइम पे आया था, जहांगीर के समय पर मनुची आया था और अकबर के समय पर sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe या कैप्टन हॉकिंस ब्रिटिश शासन के थे, जहाँ जहांगीर के शासन काल में आए थे। सर थॉमस स्टीफंस जो है अकबर के शासन काल में आया था। निकोलो मुनेची जो इटली का रहने वाला था, शाहजहाँ और औरंगजेब के शासनकाल में आया था। पीटर मुंडी ये ब्रिटिश का था, यह भी शाहजहाँ के शासनकाल में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, तख्त ए अकबरी नामक मंच जहां पर अकबर का सम्राट के रूप में राज्याभिषेक किया गया किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर है पंजाब में। पंजाब में यह तख्त ए अकबरी नामक मंच है। तख्त ए अकबरी नामक मंच पर 14 फरवरी 1556 को पंजाब के कालानौर में स्थान पर यह अकबर का राज्याभिषेक हुआ था। अकबर का बचपन का नाम जलाल था। वह जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की उपाधि से राज सिंहासन पर बैठा था। इसका नाम क्या था पूरा? जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। बैरम खां का बेटा था। कौन था बैरम खां का बेटा जिसने अकबर के दरबार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो इसका राइट आंसर है अब्दुल रहीम खान खाना। यह बैरम खां का बेटा था। तो बैरम खां जो है अकबर के बहुत ही संरक्षक थे जब तक, क्योंकि उनके पिता की मृत्यु तो बचपन में ही हो गई थी उनके, तो वह बिल्कुल उनके एक अंगरक्षक की भांति रक्षा करते थे। बैरम खां का पुत्र अब्दुल रहीम खाने खाना था जो अकबर के दौरान दरबार में नवरत्नों में से एक था। गुजरात के युद्ध में शौर्य प्रदर्शन के कारण अकबर ने उसे खान खाना की उपाधि दी थी। रहीम अरबी, तुर्की, फारसी आदि भाषाएं जानता था। इन्हें ज्योतिष का भी ज्ञान था। रहीम का जन्म पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लाहौर में हुआ था। रहीम की कुछ रचनाएं हैं, आप इनको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अहमदनगर की किस रानी ने सम्राट अकबर के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी? तो यह कौन थी? अभी हमने ऊपर पढ़ा था, चांद बीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसने खाने खाना की, तो इसका राइट आंसर है खाने खाना की उपाधि से किसे सम्मानित किया था? तो इसका राइट आंसर बैरम खां, जो इनके बाल्य अवस्था से अकबर के संरक्षक थे। पंद्रह सौ इकसठ में इन्हें हटाकर हज के लिए भेज दिया गया। तहाँ रास्ते में पाटन नामक स्थान पर मुबारक खां ने इनकी हत्या कर दी। मुबारक खां ने रहीम इनके पुत्र थे जिन्हें अकबर ने खाने खाना की उपाधि दी थी। अकबर कब सम्राट बना था? तो अकबर जो है पंद्रह सौ छप्पन में लड़ा था, जब पानीपत का द्वितीय युद्ध हुआ था तो उसके दौरान ही वह सम्राट बन गया था उसको जीतने के बाद। अकबर का संरक्षण किसने किया था? बैरम खां ने। तो उसका राज्याभिषेक कब हुआ था? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को। वह तेरह वर्ष की अल्पायु में ही सम्राट बन गया था। इसका प्रधानमंत्री बैरम खां था, जो उसका संरक्षक भी था। अकबर के बारे में जानने के लिए सबसे महत्वपूर्ण स्रोत अकबरनामा है, जिसके रचनाकार कौन है? अबुल फजल हैं। हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो हल्दी घाटी का युद्ध जो है पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में लड़ा गया था। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अठारह जून पंद्रह सौ छप्पन छिहत्तर को पंद्रह सौ छिहत्तर को मेवाड़ के राजपूत शासक महाराणा प्रताप और मुगल बादशाह अकबर के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध में महाराणा प्रताप जो है पराजित हो गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन अकबर सम्राट अकबर के शासन में राजस्व मंत्री थे? तो इसका राइट आंसर है तादर टोडरमल जो है राजस्व के मंत्री थे, भूमि की देखरेख करने वाले। इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। टोडरमल जो है दस साल पंद्रह सौ सत्तर से पंद्रह सौ अस्सी तक की अवधि के लिए कृषि की पैदावार, कीमतों और कृषि भूमि का कृषि के मतलब देखभाल करते थे। इन आंकड़ों के आधार पर प्रत्येक फसल पर नकद के रूप में कर लाया जाता था। प्रत्येक सूबे के यानी प्रांत को राजस्व मंडलों में बांटा गया था। प्रत्येक की हर फसल के लिए राजस्व दर की कर अलग अलग सूची बनाई गई थी। राजस्व प्राप्त करने की इस व्यवस्था को जब्त कहा जाता था। पंद्रह सौ अस्सी में आईने दहशाला नामक टोडरमल बंदोबस्त किसने किया था? टोडरमल के संरक्षक में किया गया था वह आईने दहशाला नामक पद्धति का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के शासनकाल में मुगल साम्राज्य के वित्त मंत्री थे। वित्त मंत्री कौन थे? यह भी कौन थे? टोडरमल थे। अकबर के विचार सुलह ए कुल का आशय क्या था? तो इसका राइट आंसर है सार्वभौमिक शांति। सुलह कुल नामक एक उन्होंने बनवाया था। अकबर के विचार सुलह कुल का आशय सार्वभौमिक शांति था। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने सुलह कुल का सिद्धांत दिया था, जिसे अकबर ने प्रतिपादित किया। इसमें यूं तो सभी धर्मों और मतों का अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता थी, किंतु उसकी एक शर्त थी कि वे राज्य सत्ता को क्षति नहीं पहुंचाएंगे अथवा आपस में नहीं लड़ेंगे। फतेहपुर सीकरी के स्थापत्य में अकबर ने सुलह कुल की नीति का बिंब हिंदू मुस्लिम स्थापत्य के सामंजस्य के रूप में देखा जा सकता है। तो कहाँ पर है इसका? फतेहपुर सीकरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर द्वारा किस वर्ष इबादत खाना यानी कि पूजा घर का निर्माण कराया गया? तो 1575 में उसने इबादत खाने का निर्माण कराया था। पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ था? पंद्रह अकबर और हेमू के बीच हुआ था। किस वर्ष हुआ था? 1556 में, जब वह राजा बना था। किस किस के बीच में हुआ था? अकबर और हेमू के बीच में। किस मुगल सम्राट ने फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी बनाया था? तो इसका राइट आंसर है अकबर। अकबर ने ही फतेहपुर सीकरी को बसाया था तथा उसको अपनी राजधानी बनाया था। उसने गुजरात विषय के विजय के उपलक्ष्य में फतेहपुर सीकरी का निर्माण करवाया था। बीरबल किस मुगल सम्राट के दरबार में सदस्य थे? तो यह अकबर के ही थे। अकबर बीरबल की कहानी तो आपने सब सुनी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर के शासनकाल में मुगल साम्राज्य के वित्त मंत्री कौन थे? ये हमने बता दिया अभी, राजा टोडरमल थे। अकबर के विचार सुलह कुल का आशय क्या था? तो सार्वभौमिक शांति था। ये द्वारा द्वारा आगे की लाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेना को मजबूत करने के लिए मनसबदारी प्रथा शुरू की थी। तो मनसबदारी प्रथा जो है अकबर ने ही शुरुआत की थी। कब की थी? 1574 से 1575 के बीच में। मनसब पद का अर्थ पद एवं श्रेणी होता है। सम्राट अकबर सेना के महत्व को भली भांति जानता था। उसे पता था कि शक्तिशाली और स्थायी सेना के अभाव में ना तो शांति स्थापित की जा सकती है और ना ही साम्राज्य। इसलिए अकबर ने पूर्व प्रचलित जागीरदारी प्रथा के स्थान पर मनसबदारी प्रथा को अपनाया। इस व्यवस्था इस व्यवस्था की उत्पत्ति मंगोल विजेता व आक्रमणकारी चंगेज खां के काल में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर कितनी वर्ष की आयु में पंजाब का शासक बन गया था? इसका राइट आंसर है तेरह वर्ष की आयु में ही उसको शासक बना बन गया बना दिया था। पंद्रह अक्टूबर 1942 को उसका जन्म अमरकोट के राजा वीरसाल के महल में हुआ था। चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन को गुरदासपुर के कालानौर नामक स्थान पर बैरम खान ने अकबर का राज्याभिषेक कराया था। तब उसकी आयु मात्र तेरह वर्ष चार महीने थी। मुगल शासक अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? यह हमने बता दिया, अमरकोट के राजा के वहाँ हुआ था। सत्ताईस अक्टूबर को सत्ताईस अक्टूबर 1605 को फतेहपुर सीकरी में अकबर की मृत्यु हो गई तथा जिन्हें आगरा के सिकंदरा में दफनाया गया। तो किसकी? सम्राट अकबर की मृत्यु हो गई। कहाँ दफनाया गया? सिकंदरा में, आगरा के समीप। नेक्स्ट क्वेश्चन, रानी हमीदा बानू बेगम मुगल सम्राट की पत्नी थी। किसकी? हुमायूं की पत्नी थी रानी हमीदा बानो। यह अकबर की माता थी। तो अकबर की माता का नाम क्या था? हमीदा बानो था। हमीदा बानो ने ही नई दिल्ली के दीन ए पनाह और पुराने किले के निकट हुमायूं के मकबरे का निर्माण करवाया था। हमीदा बानो की किसकी माँ थी? सम्राट अकबर की, हमने पढ़ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बादशाह अकबर के दरबार में नौ रत्नों में से नहीं था? तो इसका राइट आंसर है उस्मान अली ही नहीं था। बाकी राजा टोडरमल भी थे, अबुल फजल भी थे और फ़कीर अजीउद्दीन भी थे। तो नौ रत्न इसमें सब दिए गए हैं, आप इनको वीडियो रोककर आराम से पढ़ सकते हैं।
भारत के तीसरे मुगल सम्राट कौन थे? यह अकबर ही थे। पहले कौन थे? बाबर, दूसरे हुमायूं और तीसरे नंबर पर कौन था? अकबर था। अकबर की प्रशासनिक सीट थी, तो इसका राजधानी कहाँ है? दिल्ली में। दिल्ली में उसका जो है शासन, जहाँ पर वो रहता था, दिल्ली में ही रहता था। उसके अपने शासनकाल के दौरान तांबे, चांदी और सोने की मुद्राएं प्रचलित थीं। अकबर की प्रशासनिक व्यवस्था को मुगल प्रशासनिक व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है। अब हम उसके बाद अकबर के बेटे जहांगीर के बारे में पढ़ लेते हैं। भारत के इनमें से तो दोस्तों बाकी हम कल वीडियो में पढ़ेंगे। इस तरह से वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी और आप लोग भी बोर हो जाएंगे। तो कल के लिए अगर वीडियो ये वाली अच्छी लगी हो तो सब हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और हमारी वीडियो को लाइक भी कर लेना। मुगल काल का दूसरा पार्ट हम कल पढ़ेंगे।